वैसे तो इस चैनल पे मैं आपको सारे Shortcuts एंड ऑटोमेशन बता चुका हूँ, लेकिन iOS 16.4 में एप्पल ने कुछ ऐसे Shortcuts दिए हैं जो अगर हम नहीं यूज करेंगे तो घोर अन्याय हो जाएगा। तो आइए बता दूं कैसे आपको ये सारे Shortcuts यूज करने हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन और कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो आइए बात कर लेते हैं सबसे पहले Shortcut के बारे में। तो मैं देखता हूँ काफी सारे लोग रात को अपने iPhone को शटडाउन कर लेते हैं। अब मैन्युअली तो आप शटडाउन कर ही सकते हो, लेकिन what if मैं आपको ये बताऊं कि एक ऑटोमेशन आप सेट कर सकते हो सो that every night एक फिक्स टाइम पे ऑटोमेटिकली आपका iPhone शटडाउन हो जाएगा। तो उसके लिए हम आएंगे Shortcuts में एंड यहाँ पे हमको आना है ऑटोमेशन में। ऑटोमेशन में आने के बाद आपको प्लस पे क्लिक करना है, यहाँ पे हमको सिलेक्ट करना है क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन। अब यहाँ पे आपको एक टाइम ऑफ डे सिलेक्ट कर देना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं 11 PM कर देता हूँ, इसको करते हैं नेक्स्ट एंड उसके बाद आपको क्लिक करना है ऐड एक्शन। यहाँ पे आपको सर्च करना है शटडाउन। तो शटडाउन आप जैसे सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपको आपको याद रखना है कि आस्क बिफोर रनिंग हमेशा आपको ऑफ करके don't ask कर देना चाहिए। उसके बाद आप जैसे डन करोगे तो एवरी नाइट 11 PM ये iPhone ऑटोमेटिकली शटडाउन हो जाएगा। आपको सुबह उठते ही आपको इसको मैन्युअली ऑन करना पड़ेगा। अब वर्कोहॉलिक्स एंड हाउसवाइफ्स के लिए ये Shortcut बहुत काम का है। तो अगर आप चाहते हो आप जैसे ऑफिस पहुंचो आपके सारे कॉल्स ऑटोमेटिकली आंसर हो जाने चाहिए एंड स्पीकर पे प्लेस हो जाने चाहिए। या फिर अगर आप हाउसवाइफ हो, आप कुकिंग कर रहे हो, ऐसे टाइम पे आप चाहते हो कि आपको जो भी कॉल्स रिसीव होते हैं वो सब ऑटो आंसर हो जाने चाहिए, तो ये Shortcut आपको बहुत काम आएगा। एंड उसके लिए अगेन आपको Shortcut में ऑटोमेशन में यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन। अब जैसे भी आपकी रिक्वायरमेंट उसके हिसाब से आप टाइम ऑफ डे भी सिलेक्ट कर सकते हो या फिर लोकेशन बेस्ड भी कर सकते हो, लेकिन मेरे केस में मैं एक फोकस मोड सिलेक्ट करूंगा, that is work focus mode. जब भी मेरा एनेबल होता है ऑटोमेटिकली कॉल्स मेरे आंसर हो जाने चाहिए। तो यहाँ पे when turning on selected होना चाहिए। उसके बाद मैं सिलेक्ट करूंगा नेक्स्ट एंड यहाँ पे क्लिक करूंगा ऐड एक्शन एंड यहाँ पे सिलेक्ट कर देना ऑटो आंसर कॉल्स। अब अगेन आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आस्क बिफोर रनिंग को आपको ऑफ कर देना, don't ask कर देना है, यहाँ पे इसको डन कर देंगे। अब यहाँ पे एक और चीज हमको चाहिए, that is जब भी हमारा कॉल आना चाहिए ऑटो आंसर तो होना ही चाहिए, लेकिन वो ऑटोमेटिकली स्पीकर पे प्लेस हो जाना चाहिए। उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स में, यहाँ पे हम आएंगे एक्सेसिबिलिटी में, उसके बाद हमको सिलेक्ट करना है टच, यहाँ पे हमको सिलेक्ट करना है call audio routing and automatic की जगह पे आप ब्लूटूथ हेडसेट भी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन हमारे केस में हम स्पीकर सिलेक्ट करेंगे। अब जब भी आपको एक कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली आंसर तो हो ही जाएगा, प्लस वो पर्टिकुलर कॉल स्पीकर पे जाके प्लेस हो जाएगा। अब कितनी बार हम ये चाहते हैं कि जैसे हम सोने जाए तभी हमारे जितने भी अननोन कॉल्स आ रहे हैं हमारे फ़ोन में वो ऑटोमेटिकली साइलेंट हो जाने चाहिए। तो अगला जो Shortcut है यही काम करेगा आपके लिए। एंड ये करने के लिए अगेन ऑटोमेशन में यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करेंगे, क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन करेंगे। अब अगेन आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप सेट कर सकते हो, आप टाइम भी सेट कर सकते हो, लोकेशन भी सेट कर सकते हो, कोई फोकस मोड भी सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि वर्क वाला फोकस मोड आप सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मेरे केस में मैं सिलेक्ट करने वाला हूँ स्लीप। तो ये क्लिक करने के बाद मेरे को क्लिक करना है नेक्स्ट पे एंड यहाँ पे मेरे को क्लिक करना है ऐड एक्शन। उसके बाद जैसे मैं साइलेंस सर्च करूंगा यहाँ पे मेरे को ऑप्शन मिल जाएगा सेट साइलेंस अननोन कॉलर्स।
उसके बाद मेरे को नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आस्क बिफोर रनिंग को ऑफ करके डोंट आस्क करने के बाद डन करेंगे। अब एवरी टाइम जब भी मैं सोने जाऊंगा, जो भी अननोन कॉलर्स है वो ऑटोमेटिकली मेरे साइलेंट हो जाएंगे। मेरे को इसको मैन्युअली जाके सेटिंग्स में चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब व्हाट इफ आपको ये चाहिए कि आप जब घर पे हो तब आपका एयर ड्रॉप ऑन रहना चाहिए, क्योंकि आपके फैमिली मेंबर्स आपको फाइल कोई सेंड करना चाह रहे हैं, फोटो सेंड करना चाह रहे हैं, लेकिन जैसे आप घर के बाहर निकलो आपकी सिक्योरिटी के लिए उस एयर ड्रॉप को आपको ऑफ कर लेना है। लेकिन हर बार कौन याद रखेगा कि घर के बाहर जाओ एयर ड्रॉप को ऑफ कर दो। तो एक ऑटोमेशन बताता हूँ जिससे ऑटोमेटिकली जैसे आप घर के बाहर निकलोगे ये एयर ड्रॉप आपका ऑफ हो जाएगा। अब ये करने के लिए अगेन हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन करेंगे। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे लीव, तो यहाँ पे अपना लोकेशन चूज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे एंड यहाँ पे हम क्लिक करेंगे ऐड एक्शन पे। यहाँ पे हमको सर्च करना है एयर ड्रॉप एंड उसके बाद सेट एयर ड्रॉप रिसीविंग को हमको सिलेक्ट कर देना है एंड यहाँ पे इसको टैप करने के बाद इसको ऑफ कर देंगे। अब अगला जो Shortcut है वो उन सब आईफोन्स के लिए जिसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। अब हम सब जानते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सबसे ज़्यादा बैटरी यूज करती है। अब ऐसे में अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो आपको चाहिए कि आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑफ कर दो। अब एवरी टाइम तो आप याद रखोगे नहीं कि मैं ट्रैवल कर रहा हूँ ये टाइम पे मैं इसको ऑफ कर दूँ। तो अगर आप एक फोकस मोड सेट कर देते हो जिसका नाम हम रखेंगे ट्रैवलिंग, एंड वो फोकस मोड जब भी ऑन होगा तब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपका ऑफ हो जाना चाहिए एंड यही काम करेगा ये वाला Shortcut. तो ये करने के लिए हम Shortcuts में आएंगे, यहाँ पे हम ऑटोमेशन सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे प्लस पे, यहाँ पे क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन। उसके बाद एक फोकस मोड हम सिलेक्ट कर लेंगे जो इन my case है ट्रैवलिंग। यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ऐड एक्शन, एंड यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे सेट ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। उसके बाद ऑन पे क्लिक करने के बाद इसको आपको कर लेना है ऑफ। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे नेक्स्ट पे, आस्क बिफोर रनिंग को ऑफ करने के बाद डोंट आस्क करेंगे, यहाँ पे करेंगे डन। अब जब भी मैं ट्रैवल कर रहा हूँ या फिर मेरा ट्रैवलिंग फोकस मोड एनेबल होता है तब ऑटोमेटिकली ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मेरा ऑफ हो जाएगा, जिसकी वजह से मेरी ज़्यादा से ज़्यादा बैटरी भी बचेगी। अब से फॉर एग्जाम्पल आप कोई गेम खेल रहे हो या फिर आप ड्राइविंग कर रहे हो एंड ऐसे में आपको ये चाहिए कि आपको जो भी आपके iPhone में नोटिफिकेशन आ रहे हैं वो ऑटोमेटिकली अनाउंस होने चाहिए, तो ऐसे आपको ये Shortcut बहुत काम आएगा। तो अगेन इसके लिए ऑटोमेशन में हम प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन। अब आपके रिक्वायरमेंट हिसाब से टाइम भी सेट कर सकते हो, या फिर अगर आप ड्राइव कर रहे हो तो कारप्ले भी सेट कर सकते हो, या फिर अगर आप कारप्ले नहीं यूज कर रहे हो तो आप ब्लूटूथ भी सेट कर सकते हो, या फिर अगर आपको वो भी नहीं करना है तो आप यहाँ पे आके ऐप सिलेक्ट कर सकते हो। आपकी कोई भी गेम जो आप खेल रहे हो वो गेम आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मेरे केस में मैं ब्लूटूथ करूंगा, यहाँ पे हम चूज पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद अपनी कार को सिलेक्ट कर सकते हो या फिर अपने हेडफोन्स को सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे फिलहाल मैं एनी डिवाइस कर देता हूँ, इसको डन करते हैं। नेक्स्ट हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड क्लिक करेंगे ऐड एक्शन पे। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे अनाउंस नोटिफिकेशंस एंड उसके बाद इसको ऑन ही रहने देना है हमको एंड हमको क्लिक करना है नेक्स्ट पे एंड that's it, आपका ऑटोमेशन क्रिएट हो चुका है। लेकिन फिलहाल मेरे को इस पर्टिकुलर ऑप्शन में एक बग दिख रहा है जिसके वजह से कितनी बार ये नोटिफिकेशन अनाउंस नहीं करता है, तो हो सकता है एप्पल बहुत जल्द इसको भी सॉल्व करके दे। अब अगर आप कोई भी फोटो को एडिट कर रहे हो, वेदर स्नैपसीड में या फिर लाइट रूम में, एंड वैसे में आपको ये चाहिए कि आपका नाइट शिफ्ट ऑफ हो जाना चाहिए, क्योंकि नाइट शिफ्ट अगर ऑन होगा तो आप सही तरीके से उस फोटो को एडिट नहीं कर पाओगे। तो ये वाला जो शॉर्टकट है यही काम करेगा। तो इसके लिए हम आएंगे Shortcuts में, ऑटोमेशन, एंड यहाँ पे प्लस पे क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन। यहाँ पे हम ऐप पे क्लिक करेंगे एंड चूज करेंगे वो सारे ऐप्स जिनको यूज करते वक्त आपका नाइट शिफ्ट ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाना चाहिए। तो फिलहाल मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ कैनवा को एंड स्नैपसीड को। उसके बाद इसको डन करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ऐड एक्शन करेंगे, सेट नाइट शिफ्ट पे क्लिक करने के बाद ऑन को कर देना ऑफ एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके ऑफकोर्स आस्क बिफोर रनिंग को ऑफ करेंगे, डोंट आस्क करने के बाद हमको क्लिक करना है डन। अब फिलहाल आप देख सकते हो मेरा नाइट शिफ्ट ऑन है। अब जैसे मैं ये वाला ऐप ओपन करूंगा तो स्नैपसीड जैसे ओपन हुआ, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ जो मेरा नाइट शिफ्ट है वो ऑफ हो चुका है। अब अब नेक्स्ट जो शॉर्टकट है वो है क्रिएटर्स के लिए। तो कितनी बार हमारे iPhone के स्क्रीन को हम रिकॉर्ड कर रहे होते हैं एंड ऐसे में अगर ट्रू टोन ऑन होता है तो आपको अच्छी क्वालिटी नहीं मिलती उस पर्टिकुलर रिकॉर्डिंग में। तो आप अगर ये चाहते हो कि जब भी रिकॉर्डिंग करो या फिर रिकॉर्डिंग वाला फोकस मोड आपका एक्टिव होना चाहिए, उस टाइम पे आपका ट्रू टोन ऑफ हो जाना चाहिए। तो ये चीज़ आप ऑटोमेट कर सकते हो यूजिंग अ शॉर्टकट। तो उसके लिए हम आएंगे Shortcuts में, ऑटोमेशन के अंदर प्लस पे क्लिक करेंगे, क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन, एंड यहाँ पे मेरा एक फोकस मोड ऑलरेडी क्रिएटेड है, दैट इज रिकॉर्डिंग। इस पे मैं जैसे क्लिक करूंगा मेरे को क्लिक करना है नेक्स्ट पे एंड यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड एक्शन। उसके बाद set true tone and on को कर देंगे ऑफ। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ask before running off, don't ask and इसको करेंगे डन। अब फिलहाल आप देख सकते हो ट्रू टोन मेरा ऑन है। अब जैसे मैं फोकस मोड यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ दैट इज रिकॉर्डिंग, ऑटोमेटिकली मेरा जो ट्रू टोन है वो यहाँ से आके ऑफ हो जाएगा। अब हम सब ये तो जानते ही है कि जब भी हम कोई पब्लिक वाईफाई से कनेक्ट करते हैं तो हमारे iPhone की सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। तो अगर हम ये चाहें कि कोई पब्लिक वाईफाई जब भी हम कनेक्ट करें, फॉर एग्जाम्पल एयरपोर्ट पे कनेक्ट किया, तब जाके हमारा वीपीएन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाना चाहिए, या फिर अगर हम ये चाहते हैं घर से बाहर निकले हमारा वीपीएन ऑटोमेटिकली ऑन हो ही जाना चाहिए। तो हमारी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए ये वाला शॉर्टकट हम क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑटोमेशन में हम प्लस पे क्लिक करेंगे, क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन करेंगे। यहाँ पे हमको सिलेक्ट करना है वाईफाई एंड उसके बाद आपका नेटवर्क आपको यहाँ पे चूज कर लेना है। एक बार आपका वाईफाई नेटवर्क आपने सिलेक्ट कर लिया होगा, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है ऐड एक्शन। उसके बाद आपको वीपीएन सर्च करके यहाँ पे सिलेक्ट करना है सेट वीपीएन एंड यहाँ पे वीपीएन पे जैसे टैप करोगे आपके जो भी वीपीएन हो गए आपके फोन में वो आप यहाँ से आके सिलेक्ट कर सकते हो। तो मेरे केस में आईपी वैनिश में यूज करता हूँ, जिसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर दूंगा, इसको करूंगा नेक्स्ट पे क्लिक एंड यहाँ पे करेंगे हम डन। अब एवरी टाइम इस पर्टिकुलर वाईफाई का जैसे कनेक्ट होता है ये वाला फोन, ऑटोमेटिकली मेरा वीपीएन ऑन हो जाएगा। अब एक फीचर तो हम सदियों से एप्पल से मांग रहे हैं, दैट इज कैसे हम ऐप्स को लॉक करें। तो ऐप को अगर आपको लॉक करना है तो ऑफकोर्स बहुत सारे और तरीके ज़रूर हैं, लेकिन अब एप्पल ने हमारे Shortcuts में एक ऑप्शन दे दिया है एंड ये ऑप्शन यूज करके आप कोई भी ऐप्स को लॉक कर सकते हो। एंड उसके लिए हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन, यहाँ पे हमको सिलेक्ट करना है ऐप तो ऐप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप मल्टीपल ऐप्स भी सिलेक्ट कर सकते हो। In my case as a demo में फोटो सिलेक्ट कर देता हूँ एंड यहाँ पे डन करते हैं। इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट आपको क्लिक करना है ऐड एक्शन एंड यहाँ पे हम सर्च करेंगे लॉक स्क्रीन, जिसको हम सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आस्क बिफोर रनिंग को ऑफ करने के बाद डोंट आस्क करेंगे, हम करेंगे डन पे क्लिक। अब ये वाला ऑटोमेशन हमारा क्रिएट हो चुका है। आइए इसको चेक कर लेते हैं। तो जैसे मैं फोटोज पे क्लिक करूंगा, आप देख सकते हो मेरा जो फोन है वो लॉक हो चुका है अब। तो अब मजाल है कि कोई भी मेरे फोटोज को एक्सेस कर पाए। तो ये सारे Shortcuts एंड Automations अगर आपको इंटरेस्टिंग लगे तो आपको सिर्फ इतना ही करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।